नमस्कार, हम सब साथी रेशिया घूमने के लिए आये थे नवे साथ पर, हमारे साथ दोखा हुआ है, उन्होंने हमें आर्मी में भर्ती कर लिया है, ट्रेनिंग देने के बाद हमें यहाँ पर यूकरेन छोड़ दिया गया, यूकरेन हमारे साथ, हमारे जो साथी थे उनको फ भारतियों को रूस यूकरेन की जानलेवा जंग में शामिल कराया जा रहा है। मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ज्यादातर मामलों में रूस पहुचने से पहले लोगों को ये तक नहीं बताया जाता कि उन्हें रूस यूकरेन जंग में फेजा जाएगा। और रूस पहुचने के तुरंत बाद उनके साथ जो होता है वो सोच कर किसी के भी रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे। तो तसली से बैठिये क्योंकि आज इंडिया टीवी एक्स्प्लेइनर में रूस यूकरेन जंग में भारतियों के तसकरी की पूरी हॉरर स्टोरी आपको बताएंगे। नमस्कार मेरा नाम है सुधानशू शिवकुमर। रूस में नौकरी दिलाने के नाम पर भारतियों की अवैद तसकरी का भांडा फोड हुआ है। केंद्रिय जाच ब्यूरो यानि की CBI ने देश में भारतियों की अवैद तसकरी में शामिल एक निट्वर्ग का परदा फाश किया है। एजिंसी ने जाच शुरू कर दी है और एक साथ देश के साथ शहरों में दस से अधिक ठेकानों पर छापे मारी की गई है। ये छापे इस तसकरी के कारुबार में शामिल एजेंटों और कमपनियों पर किये गए थे जिन शहरों में छापे मारी हुई है उनमें दिल्ली, मुंबई, चन्य, तिर्वनंत पूरम, अंबाला, चंडिगड और मदुरय शामिल है रूस में नौकरी दिलाने के नाम पर धोके से भारतियों को रूस यूकरेन की जंग में धकेला जा रहा है जैसा कि आपको हमने पहले ही बताया था, ज्यादा तर मामलों में रूस पहुंचने से पहले लोगों को ये तक नहीं बताया जाता कि उन्हें रूस यूकरीन जंग में भेजा जाएगा रूस पहुंचने के बाद उनसे एक कॉंट्राक्ट साइन कराया जाता है जो कि रूसी भाषा में यानि कि रश्यन भाषा में लिखा होता है कॉंट्राक्ट में ये मेंशन किया जाता है कि वो रूसी सीना के साथ हलपर के तौर पर काम करेंगे जिनके बदले उन्हें हर महीने दो लाख रुपए दिये जाएंगे दरसल रूस यूकरीन जंग में अब तक दो भारतियों की मौत की खबर भी सामने आ चुकी है इन में से गुजरात के सूरत तो वहीं दूसरा त्यलंगाना के हैदराबाद का रहने वाला था सीबी आई जाँच में दुबाई के रहने वाले फैसल खान नाम के एक शक्स के इन्वाल्मेंट का पता चला है बताय जा रहा है कि आरोपी को बाबा के नाम से भी जाना जाता है फैसल खान बाबा ब्लॉक्स नाम से एक यूटुब चैनल भी चलाता है आपको बता दे कि ये एक्शन तब हो रहा है जब यूक्रेण युद्ध में लड़ने के लिए बहला फुसला कर ले जाए गए हैदराबाद के एक ग्रेक्ती की रूस में दुखत मौत हो गई है इसके अतिरख पंजाब और हर्याना के साथ लोग जो शुरू में पर्यटकों के रूप में यानि कि टूरिस्ट के रूप में रूस गए थे उन्हें धोके से यूक्रेण जंग में हिस्सा लेने के लिए भेज दिया गया था खेर इस यूटूबर समेथ कई फर्मों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है और CBI इन पर तगड़ा एक्शन ले रही है वैसे इस पूरे मामले पर आपका क्या सोचना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और बने रहें इंडिया टीवी के साथ